ये चोटी सी चीज आपके शरीर की बड़ी से बड़ी बिमारियों को दूर करने में पूरा दम रखता है। ये जो चीज में आपको दिखाने हूँ बहुत ही सस्ती सी चीज है। इसको खाने से आपकी पेट में चाहे कितनी भी पुरानी कप्च की समस्य हो। या फिर पाइस बवा से फिशर फैस्टुला जैसे पेसेंट हैं। या फिर आपकी लिवर फैटी हो चुकी है। या आपके घरभाजे में सिस्ट की समस्य है। कैसी भी सिस्ट हो। आप देखेंगे इस इलाज को बताए गया अनुसार अगर आप करते हैं तो आप यह भी मारी घर बैठे ही दूर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसांद आया तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा दोस्तों के साथ शेयर करिएगा चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए जिसे नया वीडियो का आपको तुरंथी नोटिफिकेशन मिल जाए। यह जो चीज में आपको दिखा रही हूं इसे कहते हैं अलसी जिसे इंग्लिस में फ्लैक सीट के नाम से जानते हैं। अलसी में ऐसा होता क्या है। अलसी में कैल्शियम, फासफोरस, आरेन, केरोटीन, थाइमीन, राइगोफ्लैमिन जैसे ऐसे बहुत इंपॉर्टन माइक्रो न्यूट्रियंस पाए जाते हैं। कब्ज, पाइल्स, इसकिन की बीमारियों के लिए भी बहुत जादे फायदेमंद होता है। यह अलसी के बीच। तो चलिए मैं सबसे पहले आपको बताती हूं कि पाचन सुधार को कैसे यह सही करता है। पाइल्स, फिसर, फेस्टुलक की समस्या के क्यों दूर करता है। कैसे दूर करता है। अलसी में दोनों तरह के डाटरी फाइबर्स पाए जाते हैं। गुलनसील और अगुलनसील मैंने एक आपको वीडियो भी दिया है कि फाइबर्स होते क्या है। उसको आप जरूर देखिए कि डिस्क्रिम्शन वाक्स में आपको समझ में आ जाएगे कि फाइबर हैं क्या और क्यों इन बेमारियों को दूर करते हैं। दोनों तरह के जो फाइबर्स होते हैं पाचन में हमारी हेल्प करते हैं। गुलंड़ी जो मलब को सौ्फ्ट करने का काम करता है । पैजानन बहुत जरूरी है तो देखिए अल्सी का बीजों को कच्च olmas सकते क्यों नहीं कहा सकते हैं। अब आगे बताते रहेंगे। कश करना है पहले ड्राय रोस्ट करना होता है ड्राई रोस्ट करेंगे तो यह बिलकुल आपके लिए जैसे रॉसट होता हैStop आपसको एक बाद र्रण करके शाम के टाइम पर असुबई के ताइम पर चाय के साथ खान अल्सी में जो हमारी शरीर के अंदर एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोजन का संतुलन ये बना के रखता है अगर अल्सी हम सेवन करते हैं तो सिस्ट इसलिए दूर हो जाता है, अब बीच में फाइबर अधिक मात्रा में पा जाते हैं जिसे शरीर के अंदर जो भी नुक्सान दायक टॉक्सिंस होते हैं, उनको ये बाहर निगाल देता है, हमारे शरीर के अंदर जो सिस्ट बननी की प्रोसेस होती है, उसको बंद कर देता है, अगर सिस्ट बनी भी होती है, तो उसको धीरे धीरे बिल्कुल ये डिजॉल्व करके कतम कर देता है यह हमारी kidney को हमारी liver को भी यह detox करने का काम करता है जिससे हमारी जो हमारी पापाचन digestion जो है boost रहेगी तो हमारे सारे काम अच्छे से हो यानि हमारी सारी की जो भी organs है वो properly work करेगी जिससे यह बेमारियां दूर हो जाते हैं तो देखिए आप देख रहे हैं चिचटाने की आवाज यहां पर आ रहे हैं चिचटा रहा देखिए कैसे चटकने लगता है तो इसी तरह से भून जाता है इसे आपको बहुत जला अब इस स्टेज पर गैस को आफ कर दीजे क्योंकि जो कडाही यह जो पैन लिया है अपने व यह भून चुका है इसको में चला दिया है थोड़ा सा हमने इसको बचा के रखा है आपको क्या करना है यह साथ पीजों को एक साथ पीस के आपको स्टोर करके नहीं रखना चाहिए अब तो बारिश का मौसा मारा इसे स्टोर करके कठा रखेंगे तो इसमें मौशर आ जाता बहुत फायदेमंद है सासाथ इसमें कुछ प्रोकॉशन होते हैं उसको आपको लेना चाहिए जिसे आपको पूरा लाव मिले अब देखिए जब भीजों को अच्छे से ठंडा कर देते हैं ठंडा करने के बाद ही आप इसको पीसिएगा अब यह ठंडा हो चुका है अब क् मेक्सी के जार में आप इसको डालिए और इसका फाइन सा पॉर्डर बनाईए बिल्कुल बारीक सा पॉर्डर बन जाता है क्योंकि आपको उसको खाना होता है तो दरदरा नहीं पीसिएगा आप इसे बारीक पीसेंगे तो आपको खाने में आसानी होगी तो देखिए इसको इस तरह से इसमें डाल दे रहे हैं आप इसे पीस के मापको दिखाते हैं कि किस तरह से आपको सेवन करना सेवन करने का तरीका आपको ध्यान से जानना है अगर आप इस तरह से आप इसको सेवन करेंगे दोस्तों तो आप मानिए ये सारी बिमारियां जो हैं आप अपने हाथ स को इन से को कर सकते हैं दियार हो गया है अब क्या करें इसको किसी भी एटाइट कंटेनेर में रख लीजिये जिससे मौशय वगरा लगे हवा लग जाता है तो इसमें बहुत यह से फंगस लग जाते हैं तो आपको यह ब्रात का ध्यान रखा है किसी भी टाइट धकन से बंद करके इसको रखेगा अब देखी क्या होता है जो अलसी के सेवन करने का जो तरीका हमने क्यों कहा कि इसको आपको कच्चा नहीं खा चाहिए इसे आप भून के ड्राइ रोस करके इसका पौडर बना के अगर आप खाते हैं तो इसके जो भी पोसक तत्व है वह आपके शरीर आसानी से उसको एब्सॉर्ब करता है और अलसी के पूरे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं यानि अलसी में जो ओमेगा-3 का रिच सोर लिए बहुत फायदा होता है इसमेटिक फेसेंट्टों के लिए बहुत ये हल्द इस इस तरह से आप ब् puisqu कों कोंची एगा बिच ब्यों के भी याप त olduğunu कसके बार नब्ना करकि दोस्तो ये बहुत फायदे मंदे जैसे मनेंे कहा है पाइल्स फिशर फस्टूला जैसे पे ये भून ही होई, भून के भी आप तयार करके रक सकते हैं क्योंकि जब भून लेंगे तब ये ख्राब नहीं होगा, लेकिन पीस के रखेंगे तभेंट में रखाना उजाता है जो पुरानी से पुरानी कबज है बरसों पुरानी कबज होगी वो भी पूरी तरह से खतम हो जाएगी साथ-साथ आपकी जो आते जो पहले डिस्टर्ब हो चुकी हो आते आपकी हेल्दी हो जाएगी उसमें फसे हुए सारे मल वगारा जो भी है गंदगी है टॉक्सिन से सब निकल जाएगे लसी की बीजों को खाने से देखे अगर आपको एकजीमा की शिकायत है तो आप सुबा साम ऐसे ही देखे दिखा रहे है आधा चम्मच अलसी का पॉडर खाना स्टार्ट करिए गुनगुने पानी से शरीर में कैसे भी दाद खाज, हुजली, इसकिन की समस्य जाओं को भी खतम कर देता है बहुत एफेक्टिव है आपको देखे लेना कैसा है अब लेने का तरीका देखिए पाइवस है फिशर फैस्टूला है या फिर लीवर के पेसेंट है सिस्ट के पेसेंट है तो आपको कैसे ले रहा है यहां पर देखिए चम्मच बड़ा है तो यह संद आपको इसको लेने के साथ प्रिकउशिन है जो को लेने है जैसे दिन भर आपको पानी जादे से जादे पीना लिक्विड डाइट आपको लेना है क्योंकि जो अलसी के बीज होते है'M यह हमारी आतों में पानी होता है इसको अजोषिप करते हैँ जिससे मल्सॉफ्ट होता है तो आप लिक्विट डिएक जब डालते रहेंगे पानी है चार्ज है जूसेद डालते रहेंगे तो यह जो बीमी κάνोई काम प्रेच चीज esse क्रे डालते रहना है जिसे अपना वर्क प्रॉपरली करे और आपको जो मात्रा बताए कि इतनी मात्रा में लेंगे तो आपके इसके कोई भी साइड एफेक्ट नहीं होंगे यह नहीं आपको फायदा करने लगा तो आप इसे जादे जादे खाये जादे नहीं खाना है सुबह आप आप पौडर नहीं खापाते कुछ लोग होते पौडर खाने में बहुत परिशानी होते तो आप एक ग्लास गुनगुना पानी लेजे उसमें आप पौडर गोल देजे गोल लेंगे उसके बाद आप इसमें डालिए नीबू का रस जो फैटी लिवर के पेसेंट हैं दोस्त करने का काम करता है और लिवर को हेल्दी कर देता है यहां ते कि जो सिस्ट के पेसेंट है वो भी आप इस तरह से जो हमने बताया है नीबू के साथ नीबू के रस के साथ गुनगने पानी में घोल के जाहे कबज के पेसेंट हैं पाइल सेंफिशर फैस्टूला के पेसेंट ह आप इस तरह से ड्रेंग बनाके लिए जो अस्तिमेटिक पेसेंट है वो रात में इस तरह से गोलके रगने सुबह के टाइम पे रख़ा करके सुबह साम पीज़ें दोनों टायम पे भींगा के रख़वी ऑस्तुला के निवर के हैं और पिसेंट हैं या फिर हल्दी है अगर आप टेस्ट के लिए चाहते हैं तो इसमें काला नमक की एट करिएगा प्लेन नमक नहीं एट करेंगा मीठा में लेना चाहते हैं तो मिश्टी पॉडर एट करिए फिर एक चम शहट डाल के आप ले लीजे यह यह निस वाद के लिए आप ले सकते हैं जो सामबाणनों इसका मैं आपको बता रहे थी एक बार करके देखें। आपकी विमारी पुरी तरह से दूर हो जाए गजी दोस्तौं आपको सब्सक्राइब को लगातार तीन महीने के बाद आपकी जो बीमारी पूल से खत्म हो जाएगी और एक शाय जादा मिलने लेगेगा आप उससे खुद ही खुश हो जाएंगे और इसे लगातार तीन महीं जरूर करेंगे आशा है दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी इंफॉर्मेटिव लगी होगी तो प्लीज इसे दोस्तों के साथ फ्रेंड सरकिल में भी इसे जादे के लिए मोटिवेशन का काम करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके साथ बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक्यू बाबाय टेक केर